हेलो दोस्तों, आरपीएससी द्वारा आयोजित की जाने वाली हमारी RAS Pre व Rajasthan police sub inspector SI exam series 2023 में आज 24 कैरेट ब्रह्मास्त्र कंटेंट वाला मॉडल पेपर आठवां दोस्तों आपके सामने लेकर आ चुका हूं। भाई इससे पहले सात मॉडल पेपर हो चुके हैं, अगर नहीं देखा तो दोस्तों उनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर दोस्तों जरूर देखना। अगर आप दोस्तों अभी से एक लेवल ऊपर की तैयारी करोगे तो दोस्तों किस्मत की इतनी औकात नहीं कि आपके सिलेक्शन को रोक ले। आप दोस्तों क्वेश्चन को देखते ही दोस्तों आप क्वेश्चन की खोपड़ी में छेद करोगे, ये मेरा दोस्तों आपसे पक्का वादा है, क्योंकि दोस्तों बहुत ही बेहतरीन लेवल के कंटेंट है दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन लेवल के क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर आपको फुल डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ दोस्तों देखने को मिलते हैं। तो देखते हैं दोस्तों इस मॉडल पेपर का फर्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों पहला ही क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन लेवल का प्रश्न है। क्या बोल रहा है, बाबर के पुत्र कामरान, बाबर के पुत्र कामरान और बीकानेर नरेश के मध्य युद्ध का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? राव जयसिरो छंद ग्रंथ में, हाला जालारी कुंडलिया ग्रंथ में, हरिरस में या भक्तमाल में। देखिए दोस्तों अगर आपको ये बात मालूम है कि ये बीकानेर नरेश कौन से बीकानेर नरेश की बात हो रही है तो दोस्तों आप इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल करेक्ट कर सकते हो। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि कंसेप्ट साथ करके क्लियर करके दोस्तों चलना चाहिए। देखिए आपके सामने दोस्तों अगर आपको इस बीकानेर नरेश का मालूम है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप बिल्कुल दोस्तों सही कर दोगे। बीकानेर नरेश दोस्तों नोट करना, राव जयसिंह की बात हो रही है यहाँ पर भाई, राव जैत सिंह की दोस्तों बात हो रही है। ये बीकानेर नरेश था जो राव कल्याणमल का पिता था दोस्तों, ध्यान रखना, ठीक है। और दोस्तों इनके मध्य जो युद्ध हुआ था वो दोस्तों पंद्रह सौ चौंतीस में हुआ था भाई, इस बात का भी दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए। और जिसका वर्णन दोस्तों राव जयसिरो छंद ग्रंथ में मिलता है। उत्तर नंबर दोस्तों एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले कि राव जयसिरो छंद किसकी रचना है भाई, तो दोस्तों नोट करना ये बिट्टू सूजा की रचना है, है ना, बिट्टू सूजा की दोस्तों ये रचना है राव जयसिरो छंद है, ठीक है। इसके अलावा देखिए हाला जालारी कुंडलिया और दोस्तों हरिरस, ये दोनों रचनाएं दोस्तों भक्त कवि ईसरदास की रचना है ना, भक्त कवि भक्त कवि ईसरदास की रचना है दोस्तों, ईसरदास की रचनाएं वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात का दोस्तों आप नोट कर लेना, क्योंकि दोनों दोस्तों ये दोनों रचनाएं वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात का दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर राव जयसिंह की बात हो रही है जो बीकानेर का शासक था दोस्तों राव जयसिंह, है ना। इनके मध्य दोस्तों एक युद्ध और हुआ था मालदेव के साथ भी दोस्तों एक युद्ध हुआ था, बहुत ही फेमस युद्ध है, पाहेबा साहिबा का युद्ध दोस्तों, नोट करना, पाहेबा पाहेबा साहिबा का युद्ध दोस्तों। ये युद्ध भाई कब हुआ था पाहेबा साहिबा का युद्ध? तो दोस्तों पाहेबा साहिबा का युद्ध की बात करें तो दोस्तों ये दो ये युद्ध हुआ था पंद्रह सौ इकतालीस बयालीस में दोस्तों पाहेबा साहिबा का युद्ध हुआ था, ठीक है। और किस किस के मध्य हुआ था? तो राव जयसिंह के मध्य, है ना, राव जयसिंह के मध्य प्लस दोस्तों राव मालदेव के मध्य, राव मालदेव के मध्य दोस्तों। राव मालदेव को बावन युद्धों का विजेता कहते हैं भाई, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। जिसमें दोस्तों विजय किसकी हुई थी? राव मालदेव की दोस्तों विजय हुई थी। इसमें जेता और कुप्पा दोस्तों बहुत ही बहादुर के बहादुरी के साथ दोस्तों इस युद्ध में लड़ाई लड़ी थी, ठीक है ना। तो विजय दोस्तों राव मालदेव की हुई थी इस युद्ध में और राव जयसिंह को दोस्तों हार का सामना करना पड़ा था। तो ये युद्ध दोस्तों ध्यान रखना, पाहेबा साहिबा का युद्ध राव जयसिंह और मालदेव के मध्य पंद्रह सौ इकतालीस बयालीस में हुआ था भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसके कारण दोस्तों बीकानेर पर राव मालदेव का कब्जा हो गया था, ठीक है। इस बात का दोस्तों थोड़ा सा भाई ध्यान रखना। इसके पीछे के दोस्तों दोस्त के और आगे की अगर मैं कहानी की बात करूँ तो राव मालदेव की फिर इसके बाद दोस्तों बीकानेर पर क्या हो जाता है, कब्जा हो जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नोट करना एक युद्ध होता है भाई गिरी सुमेल का युद्ध, है ना, जो दोस्तों जनवरी जनवरी 1544 में होता है गिरी सुमेल का युद्ध, है ना। उसमें दोस्तों राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य एक युद्ध होता है ना, ये युद्ध होता है शेरशाह सूरी के मध्य दोस्तों गिरी सुमेल का युद्ध होता है, ठीक है ना। इसमें दोस्तों राव मालदेव को हार का सामना सामना करना पड़ता है और जोधपुर पे दोस्तों ये दोस्तों क्या कब्जा कर लेता है राव मालदेव। इस सुमेलगिरी के युद्ध में दोस्तों नोट करना, इस राव जयसिंह का बेटा है ना राव कल्याणमल, है ना, वो दोस्तों शेरशाह सूरी की सहायता करता है, इस बात का ध्यान रखना। और शेरशाह सूरी की सहायता करने पर ये शेरशाह सूरी दोस्तों राव मालदेव का जीता हुआ बीकानेर वापस किसको दे देता है दोस्तों, राव कल्याणमल को दे देता है, जो बीकानेर के राव जयसिंह का पुत्र था दोस्तों। इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। तो ये थी इसकी पीछे की हिस्ट्री दोस्तों। इस प्रकार दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों बहुत ही गजब का प्रश्न है, क्या बोल रहा है, मोटा राजा ने अपनी पुत्री जगत गोसाई का विवाह दोस्तों किस मुगल युवराज से भाई किया था? सलीम से, बहादुर शाह से, खुर्रम से या सदावत खान से? देखिए हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर भाई क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर दोस्तों एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और इस सलीम को दोस्तों नोट करना, इस सलीम को किस नाम से जाना जाता है, जहांगीर के नाम से, जहांगीर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसके पीछे की दोस्तों कहानी देखते हैं हम। देखें मोटा राजा उदय सिंह की बात हो रही है यहाँ पर, मारवाड़ के राजा मोटा राजा उदय सिंह की दोस्तों बात हो रही है, ठीक है। उदय सिंह ने दोस्तों अपनी पुत्री मानीबाई का विवाह, मानी मानीबाई का विवाह दोस्तों, मानीबाई का विवाह किसके साथ कर दिया था दोस्तों, जहांगीर के साथ कर दिया था। अकबर के दोस्तों, अकबर का ये पुत्र था जहांगीर, अकबर के बेटे के साथ जहांगीर के साथ अपनी पुत्री मानीबाई का विवाह कर दिया था, जो दोस्तों आगे जाकर क्या कहलाती है, जगत गोसाई के नाम से दोस्तों प्रसिद्ध हुई थी। इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, जोधपुर की मानीबाई को जगत गोसाई के नाम से जाना जाता है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। और दोस्तों ये मोटा राजा उदय सिंह की बात करें तो दोस्तों राव चंद्रसेन की मृत्यु के बाद, राव चंद्रसेन की मृत्यु के बाद दोस्तों ये मारवाड़ का शासक बना था और मारवाड़ का दोस्तों ये प्रथम शासक है, नोट करना, मोटा राजा उदय सिंह दोस्तों मारवाड़ का प्रथम शासक है जिसने दोस्तों मुगलों की अधीनता स्वीकार की थी, है ना, मुगलों की अधीनता स्वीकार की थी। और ये प्रथम शासक है जिसने मुगलों के साथ सर्वप्रथम दोस्तों वैवाहिक संबंध बनाए थे, है ना, मारवाड़ में सर्वप्रथम दोस्तों वैवाहिक संबंध बनाए थे। इससे पहले दोस्तों नोट करना, जयपुर का, जयपुर का दोस्तों भारमल बना चुका था, जयपुर का भारमल दोस्तों अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह दोस्तों है ना अकबर के साथ कर चुका था सांबर में, जो राजस्थान का प्रथम मुगल राजपूत विवाह था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मोटा राजा उदय सिंह ने दोस्तों अपनी पुत्री जगत गोसाई जो मानीबाई के नाम से जानी जाती है, मूल नाम इसका मानीबाई है, मानीबाई का विवाह दोस्तों जहांगीर के साथ किया था, जहांगीर को सलीम कहते हैं, ठीक है ना। तो ये दोस्तों मारवाड़ का प्रथम शासक था जो मुगलों से सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध स्थापित किया था, वेरी इंपॉर्टेंट। सर्वप्रथम मुगलों की अधीनता भी इसी ने स्वीकार की थी, ठीक है। और इसी मानीबाई से नोट करना सबसे गजब की बात, इसी मानीबाई से दोस्तों शाहजहां पैदा हुआ था, शाहजहां का जन्म हुआ था इसी मानीबाई से दोस्तों। इस जोधपुर की मानीबाई है ना, मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री मानीबाई से दोस्तों शाहजहां का जन्म हुआ था, वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सब बातें दोस्तों ध्यान रखना आपकी एग्जाम के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। यहाँ पर देखें, देखिए कितना गजब का प्रश्न है दोस्तों, क्या क्वेश्चन है भाई। देखिए क्या बोल रहा है, एक मिनट भाई, बिल्कुल सही दिख रहा है ना। अब देखिए वाद्य यंत्र दोस्तों अरबी तासा मेवाड़ के सैनिक यंत्रों में कब शामिल किया गया था? कितना गजब का प्रश्न है भाई, है ना। लेवल देखिए दोस्तों आप क्वेश्चन का बहुत ही बेहतरीन लेवल के क्वेश्चन है जो आपकी एग्जाम में दोस्तों मैं बोल रहा हूँ हूबहू छपेंगे दोस्तों, रिपीट होंगे दोस्तों, ये मेरी गारंटी है, ठीक है ना। एग्जामिनर दोस्तों कंटेंट को घुमा सकता है लेकिन कंटेंट बदल नहीं सकता, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अब देखिए सांगा द्वारा बयाना के युद्ध में बाबर को पराजित करने के बाद दोस्तों अरबी तासा मेवाड़ के सैनिक यंत्रों में शामिल किया गया, या दोस्तों कुंभा द्वारा सारंगपुर के युद्ध में महमूद खिलजी को पराजित करने के बाद शामिल किया गया, या चुंडा द्वारा मंडोर के युद्ध में जोधा को पराजित करने के बाद, या सांगा द्वारा खातौली के युद्ध में लोधी को पराजित करने के बाद। अब देखिए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, है ना। देखिए राणा सांगा द्वारा दोस्तों बयाना के युद्ध में बाबर को पराजित करने के बाद दोस्तों जो वाद्य यंत्र था अरबी तासा, है ना, ये दोस्तों अरबी भाषा का था, जो एक प्रकार का मुगलों का वाद्य यंत्र था, जो मेवाड़ के सैनिक यंत्रों में दोस्तों शामिल किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट है ना। कौन से युद्ध में? बयाना के युद्ध में। अब ये युद्ध कब हुआ था बयाना का युद्ध? तो दोस्तों इस बात की भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो सोलह फरवरी पंद्रह सौ सत्ताईस को भाई नोट करना, सोलह फरवरी पंद्रह सौ सत्ताईस को दोस्तों बयाना का युद्ध हुआ था दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना। इसके अलावा देखिए दोस्तों क्वेश्चन यहाँ पर और पूछा जाता है, यहीं पर दोस्तों क्वेश्चन खत्म नहीं होता। क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर यह पूछा जाता है कि सांगा द्वारा, नोट करना, सांगा द्वारा लड़े गए युद्धों का कालानुक्रम दोस्तों पूछता है ना, कालानुक्रम भी पूछता है। कालानुक्रम दोस्तों क्या है, मतलब राणा सांगा द्वारा लड़े गए युद्धों का कालानुक्रम। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, आपको कहीं पर नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आप नोट कीजिएगा, एक मिनट का काम है सिर्फ आपका, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए एक नंबर लगा के नोट कीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों युद्ध हुआ भाई खातौली का, खातौली का दोस्तों युद्ध हुआ। ये युद्ध कब हुआ तो दोस्तों नोट करना पंद्रह सौ सत्रह में ये युद्ध हुआ। और दोस्तों किस किस के मध्य हुआ तो राणा सांगा और इब्राहिम लोधी के मध्य हुआ, ठीक है। दो नंबर पे दोस्तों नोट करना युद्ध हुआ बाड़ी का युद्ध है ना, और ये दोस्तों पंद्रह सौ अट्ठारह में दोस्तों युद्ध हुआ, और ये भी दोस्तों राणा सांगा और इब्राहिम लोधी के मध्य ही हुआ था, ठीक है। तीन नंबर पे युद्ध हुआ दोस्तों गागरोन का युद्ध, गागरोन का युद्ध हुआ, ठीक है। ये युद्ध दोस्तों पंद्रह सौ उन्नीस में हुआ था, ठीक है। और गागरोन का युद्ध दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है, राणा सांगा और महमूद खिलजी द्वितीय के मध्य हुआ था। महमूद खिलजी द्वितीय के मध्य दोस्तों गागरोन का युद्ध हुआ था, वेरी इंपॉर्टेंट है, राणा सांगा और दोस्तों महमूद खिलजी द्वितीय के मध्य पंद्रह सौ उन्नीस गागरोन का युद्ध। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है गागरोन वाला युद्ध, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों युद्ध हुआ हमारा कौन सा, बयाना का युद्ध, जो अभी मैंने आपको बताया था कि सोलह फरवरी पंद्रह सौ सत्ताईस में बयाना का युद्ध हुआ। तो दोस्तों चार नंबर पे आ गया बयाना, ठीक है। पांच नंबर पे आता है दोस्तों नोट करना, पांच नंबर पे आता है खानवा का युद्ध, खानवा का युद्ध है ना। और खानवा के युद्ध दोस्तों एकमात्र ऐसा युद्ध है जिसमें दोस्तों राणा सांगा को हार का सामना करना पड़ा था। खानवा का युद्ध भाई कब लड़ा गया तो दोस्तों पांच नंबर पे खानवा का युद्ध था ना, तो दोस्तों ये सत्रह मार्च है, नोट करना, सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को दोस्तों, पंद्रह सौ सत्ताईस को खानवा का युद्ध लड़ा गया और दोस्तों राणा सांगा और बाबर के मध्य, जिसमें दोस्तों राणा सांगा को हार का सामना करना पड़ा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों देखिए हिंदू पथ के नाम से, हिंदू पथ, नोट करना, हिंदू पथ के नाम से दोस्तों राणा सांगा को जाना जाता है और हिंदू सुल्तान के नाम से, हिंदू हिंदू सुल्तान के नाम से दोस्तों राणा कुंभा को जाना जाता है। इसमें दोस्तों आपको भाई कंफ्यूज नहीं होना है ना, सुल्तान, सुल्तान के नाम से किसको जाना जाता है? राणा कुंभा को, ठीक है। और हिंदू पथ के नाम से राणा सांगा को जाना जाता है, ठीक है। तो इतनी सी जानकारी दोस्तों आप याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अरबी तासा वाद्य यंत्र का संबंध किस युद्ध से है? डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है, तो दोस्तों बयाना के युद्ध से है, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रख लेना भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए कितना गजब का प्रश्न पूछ रहा है। क्या बोल रहा है दोस्तों ये, ये बोल रहा है कि राजस्थान की, एक मिनट, राजस्थान की किस झील से दोस्तों श्यामपुरा और बाट नहरें भाई निकलती हैं? राजसमंद, जय उदय उदयसागर, जयसमंद और दोस्तों सीली शहर। हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर तीन दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, है ना। जयसमंद झील से दोस्तों श्यामपुरा और बाट नाम की नहरें दोस्तों निकल निकाली गई हैं। अब बात करें हम जयसमंद झील की, तो दोस्तों देखिए यह है भाई जयसमंद झील, ठीक है। ये कौन सी झील है? ये हो गई जयसमंद झील। और जयसमंद झील में दोस्तों नोट करना, जयसमंद झील को डेबर झील भी के नाम से जाना जाता है, डेबर झील भी कहते हैं जयसमंद झील को। और इसमें दोस्तों सात टापू हैं। कितने टापू हैं? सात। एक दो तीन चार पाँच छः सात, ऐसे दोस्तों इसमें सात टापू है। और सबसे छोटे टापू का नाम है दोस्तों प्यारी, ठीक है। और सबसे बड़े टापू का नाम है बाबा का बागड़ा, बाबा का बागड़ा, बागड़ा। एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, है ना, कि जयसमंद झील में सबसे बड़े टापू का क्या नाम है? बाबा का बागड़ा। टापू की संख्या सात है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है, जयसमंद झील में। और दोस्तों रे राज्य की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, इस बात का ध्यान रखना, है ना। सबसे बड़ी क्या है? मीठे पानी की झील है दोस्तों, मीठे पानी की झील है हमारी जयसमंद झील। इसको डेबर झील के नाम से जाना जाता है और एक प्रकार की कृत्रिम झील है, इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको ये क्वेश्चन ऐसा पूछ ले, ये भाई कहाँ पर स्थित है, ये तो मैंने आपको बताया नहीं, तो दोस्तों जयसमंद झील उदयपुर में स्थित है, है ना, उदयपुर में दोस्तों स्थित है जयसमंद झील। और इसमें कौन सी नदी का पानी आता है जयसमंद झील में? तो दोस्तों नोट करना, इसमें गोमती नदी का पानी आता है, गोमती नदी का पानी आता है। इससे बाहर दोस्तों जयसमंद झील से भाई क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देखें दोस्तों एक क्वेश्चन एग्जाम में और पूछा जाता है जो ज्योग्राफी का, क्या पूछा जाता है कि उदयपुर में, उदयपुर में जयसमंद है ना, तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि उदयपुर में, उदयपुर में लसाड़िया का पठार, लसाड़िया का पठार दोस्तों स्थित है। और उसमें ऑप्शन दोस्तों पता है क्या क्या आता है? ये, ये तो सबको मालूम है कि लसाड़िया का पठार उदयपुर में स्थित है, लेकिन दोस्तों ऑप्शन में आता है जयसमंद झील के क्या, जयसमंद झील के पूर्वी किनारे पर दोस्तों, है ना, पूर्वी किनारे पर लसाड़िया का पठार स्थित है। इस बात का दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों झीलों की बात हो रही है तो हम थोड़ा सा एक क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत राष्ट्रीय झील संरक्षण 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 कार्यक्रम के अंतर्गत दोस्तों राजस्थान के कितने जिले शामिल हैं? तो दोस्तों राजस्थान के छह जिले शामिल है भाई। कौन कौन से दोस्तों? तो नोट करते जाएगा, जयपुर की मानसागर झील है ना, जयपुर की मानसागर झील दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों दो दो झीलें हैं दोस्तों अजमेर की, एक तो है पुष्कर और एक है आना सागर, आना सागर भाई, ठीक है। तीन झीलें हो गई। चौथी झील दोस्तों आप नोट करना, चौथी झील कौन सी है भाई? नक्की झील, सिरोही की नक्की झील। और पांचवी और छठवीं झील दोस्तों उदयपुर में स्थित है, है ना। पांचवी झील का नाम है पिछोला झील, पिछोला झील। और दोस्तों सातवीं झील का नाम है फतेह सागर झील, ठीक है। तो ये हमारी दोस्तों सॉरी छठवीं झील का नाम है फतेह सागर झील। तो दोस्तों ये छह झीलें हैं जो राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत दोस्तों शामिल है। इस बात का भाई ध्यान रखना, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। जयसमंद झील की कंप्लीट डिटेल दोस्तों मैंने आपको बताई दी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या होगा। छीली शेर झील कहाँ स्थित है? छीली शेर झील दोस्तों अलवर में स्थित है, थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या होगा। यहाँ पर देखिए भाई क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित में से हाड़ौती का पठार अवस्थित है सिरोही में, धौलपुर में, कोटा में, टोंक में। देखिए हाड़ौती के पठार को दोस्तों ध्यान रखना दक्षिणी पूर्वी पठारी के, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश के नाम से जाना जाता है, पठारी प्रदेश के दोस्तों नाम से जाना जाता है। राजस्थान के चार भौतिक विभाग है जिसमें सबसे लास्ट वाला है दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश, उसको दोस्तों हाड़ौती के पठार के नाम से भी जाना जाता है। तो इस बात का ध्यान रखना। और हाड़ौती के पठार में कौन कौन से जिले आते हैं? तो दोस्तों टोटल सात जिले आते हैं, ठीक है। चार जिले तो दोस्तों हाड़ौती वाले कौन कौन से? कोटा, बूंदी, बारा और दोस्तों झालावाड़, है ना, झालावाड़, ठीक है। चार जिले तो ये आ गए। इसके अलावा दोस्तों तीन जिले और आते हैं, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा। ये दोस्तों हमारे दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश में सात जिले आते हैं भाई, ठीक है, जो दोस्तों हाड़ौती के पठार में अवस्थित है, ठीक है। मुख्यतः हाड़ौती पूछे तो दोस्तों हाड़ौती में चार जिले आते हैं, कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों एक रामबाण साबित होगा क्योंकि काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। हाड़ौती के पठार या दोस्तों दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश की विशेषताएं नोट करना। इसमें दोस्तों विंध्यन कगार भूमियां देखने को मिलती है भाई, है ना। विंध्य एक नंबर लगा के लिखना, विंध्यन कगार भूमियां, कगार भूमियां दोस्तों देखने को मिलते हैं। और विंध्यन कगार भूमि दोस्तों किसकी बनी हुई होती हैं? तो दोस्तों नोट करना बालू का पत्थरों की बनी हुई होती हैं, बालू का पत्थरों की दोस्तों बनी हुई होती है। और इसको इंग्लिश में कहते हैं sand stone, sand sand stone दोस्तों, ठीक है, सैंड स्टोन की बनी हुई होती है विंध्यन कगार भूमियाँ। पूछा जाता है कि विंध्यन कगार भूमियाँ राजस्थान में कहाँ पाई जाती हैं? तो दोस्तों दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश या हाड़ौती के पठार में पाई जाती हैं, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट, जो बालू का पत्थरों की बनी होती है, ठीक है। एक नंबर हो गया भाई। दो नंबर पे दोस्तों नोट करके लिखना, दो नंबर पे लिखो शाहबाद की उच्च भूमियाँ, शाहबाद, शाहबाद की उच्च भूमियाँ भी दोस्तों इसी दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश में पाई जाती है। तीन नंबर पे दोस्तों इंपॉर्टेंट है हॉर्स शू, मैं क्या बोल रहा हूँ, हॉर्स शू प्रकार की पहाड़ियाँ, सू प्रकार की पहाड़ियाँ दोस्तों राजस्थान में कहाँ पाई जाती है? मतलब दोस्तों इसको ये इंग्लिश में भी दोस्तों पूछा जाता है हॉर्स शू। हॉर्स शू का मतलब हो गया घोड़े के नाल की आकृति की पहाड़ियाँ राजस्थान में कहाँ पाई जाती हैं? तो दोस्तों ये भी दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश में ही पाई जाती हैं, ठीक है। चार नंबर पे दोस्तों लगा के लिखना, ये सबसे लास्ट वाला टॉपिक है। चार नंबर पे लगा के लिखना डग गंगधर भूमियाँ, डग गंगधर उच्च भूमिया, डग गंगधर उच्च भूमिया दोस्तों राजस्थान में कहाँ पाई जाती है? तो भाई दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश में पाई जाती है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों रामबाण है, नोट कर लेना भाई, ठीक है। इस प्रकार दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर चार दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए भाई क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा पश्चिमी राजस्थान में पाया जाने वाला बालों का स्तूप का प्रकार नहीं है? देखिए बालों का स्तूप की बात हो रही है, सीप भी दोस्तों राजस्थान में पाया जाता है, बरखान में पाया जाता है, और दोस्तों बजाता या पैराबोलिक, तो पैराबोलिक भी पाया जाता है। उत्तर नंबर तीन दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये कोई बालू का स्तूप का कोई प्रकार नहीं है राजस्थान में भाई, ठीक है। तो उत्तर नंबर तीन दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर हम दोस्तों बात करें सीप की, तो सीप क्या है? सीप दोस्तों एक प्रकार का अनुदैर्ध्य बालू का स्तूप है भाई, नोट करना, अनुदैर्ध्य बालू का स्तूप है सीप, ठीक है, अनुप्रस्थ मत कर देना, है ना। इसके अलावा दोस्तों सीप पवनों के समानांतर बनने वाले बालू का स्तूप है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो सीप की बात खत्म। बरखान की बात करें तो दोस्तों ये अर्धचंद्राकार, नोट करना, ये दोस्तों अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप होते हैं, अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप होते हैं सीप, ठीक है ना। तो दोस्तों हमारे मुख्यतः शेखावाटी और जैसलमेर में पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों गतिशील टीले होते हैं, है ना, बड़े बड़े बालू के रेत के गतिशील टीले भी होते हैं बरखान, ठीक है, जो अर्धचंद्राकार आकृति के ही बनते हैं, ठीक है। पैराबोलिक की बात करें तो पैराबोलिक दोस्तों एकमात्र ऐसा बालू का स्तूप है जो संपूर्ण मरुस्थल में पाया जाता है, संपूर्ण थार के मरुस्थल में पाया जाता है पैराबोलिक, है ना, बालू का स्तूप। इसके अलावा देखिए दोस्तों बालू का स्तूप की बात हो रही है भाई, तो बालू के स्तूप की बात करें तो दोस्तों आपको पूछ ले कि राजस्थान में star sand dune, star sand dune को बोलते हैं तारा बालू का स्तूप, तारा बालू का स्तूप राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? इसको इंग्लिश में बोलते हैं स्टार सैंड ड्यून, ठीक है। ये राजस्थान में कहाँ पाए जाते हैं? तो दोस्तों दो जगह पाए जाते हैं, पोखरण में, पोखरण में और सूरत, सूरतगढ़ में, है ना, सूरतगढ़ में दोस्तों ये दो जगह मतलब जैसलमेर और श्रीगंगानगर में पाया जाता है तारा बालू का स्तूप राजस्थान में, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में काफी बार क्वेश्चन भाई पूछा गया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। इसके अलावा दोस्तों नोट करना, बालों का स्तूप से एक क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में और पूछा जाता है, क्या कि राजस्थान में दोस्तों बालों का स्तूप मुक्त प्रदेश कौन कौन से हैं? बालों का स्तूप मुक्त, मुक्त प्रदेश दोस्तों कौन कौन से है ना, बालों का स्तूप मुक्त प्रदेश कौन से है ना, मुक्त प्रदेश कौन कौन से है? तो भाई दो प्रदेश, दो जगहों का नाम है, एक तो एक नाम आता है पोखरण और एक आता है फलोदी। इनमें दोस्तों बालों का स्तूप नहीं है भाई, ठीक है। तो ये दो जगह नाम आता है। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ ले कि राजस्थान में बालों का स्तूप मुक्त प्रदेश कितना प्रतिशत है, तो दोस्तों आपको करना है इकतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत। दोस्तों नोट करना, इकतालीस पॉइंट पाँच प्रतिशत दोस्तों राजस्थान में बालों का स्तूप मुक्त क्षेत्र है, ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा यहाँ पर। इस प्रकार दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर तो उत्तर नंबर तीन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या होगा। यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2021 के अकॉर्डिंग राजस्थान में वास्तविक सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले जिलों का सही उगम कौन सा है? देखिए इसमें सबसे ज़्यादा दोस्तों अगर हम वनों की बात करें तो दोस्तों उदयपुर में है, इसमें तो कोई संदेह वाली बात है नहीं, तो ये तो हो गया भाई आंसर क्या गलत, ठीक है, ये तो हो ही हो ही नहीं सकता। अब देखिए उदयपुर इसमें भी है, इसके साथ दोस्तों कौन सा जिला है, बारह, तो ये भी नहीं हो सकता, है ना। अब दोस्तों कंफ्यूजन रहा हमारा दो में, एक तो अलवर में, एक दोस्तों प्रतापगढ़ में, तो इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर क्या हो जाएगा, दो नंबर बिल्कुल करेक्ट करेक्ट हो जाएगा। उदयपुर और प्रतापगढ़ में दोस्तों सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं। अगर एक मतलब सिंगल ऑप्शन हो तो दोस्तों आपको उदयपुर करना है, इस बात का दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों कितना गजब का प्रश्न है दोस्तों, क्या बोल रहा है, राजस्थान में सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम है वो कब दोस्तों प्रारंभ किया गया था? उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर को, उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर को, उन्नीस सौ बयासी तिरासी को, दोस्तों उन्नीस सौ सत्तासी छियासी सत्तासी को, ठीक है। हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा भाई? उत्तर नंबर दोस्तों सूखा संभावित क्षेत्र विकास कार्यक्रम की बात हो रही है तो उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में दोस्तों प्रारंभ किया गया था, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको पूछ ले कि राजस्थान में राजस्थान में मरु विकास कार्यक्रम, मरु विकास कार्यक्रम दोस्तों कब स्टार्ट किया गया था, तो दोस्तों नोट करना है उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में प्रारंभ किया गया था मरु विकास कार्यक्रम। और दोस्तों इसका वित्त पोषण अगर पूछ ले तो केंद्र सरकार के द्वारा दोस्तों पिचहत्तर परसेंट पोषित है और राज्य सरकार के द्वारा पच्चीस परसेंट दोस्तों पोषित है, इसका वित्तीय पोषण है भाई, ठीक है, मरु विकास कार्यक्रम का, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको पूछ ले कि परिवर्तित क्षेत्र विकास उपागम कार्यक्रम, नोट करना परिवर्तित परिवर्तित क्षेत्र विकास विकास परिवर्तित क्षेत्र विकास उपागम कार्यक्रम पूछ ले, है ना, इसको दोस्तों शॉर्टकट में कहते हैं एम ए डी ए, मतलब दोस्तों माड़ा क्षेत्र विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया, तो दोस्तों गलती से उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर मत कर देना, मैं इसलिए बता रहा हूँ ये क्वेश्चन दोस्तों ये प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ अठहत्तर उन्नीस सौ अठहत्तर उन्नीस सौ उन्यासी को, ठीक है। इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना भाई, ठीक है। परिवर्तित क्षेत्र विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ अठहत्तर उन्नीस सौ उन्यासी और मरु विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ सतहत्तर उन्नीस सौ अठहत्तर, ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। तो ये बात दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखना। इसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन और अभी हाईलाइट है कि डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम ये दोस्तों राजस्थान के आठ जिलों में भाई क्या है संचालित है, इस बात का ध्यान रखना। और दो हज़ार चार पाँच में दोस्तों प्रारंभ किया गया था। आठ जिले दोस्तों कौन कौन से हैं तो नाम नोट करना भाई, कौन कौन से हैं, सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर, कोटा, भरतपुर, बारा, बूंदी और झालावाड़। ये दोस्तों आठ जिलों में डांग क्षेत्र विकास कार्यक्रम क्या प्रारंभ किया गया था दो हज़ार चार पाँच में, ठीक है, दो हज़ार चार पाँच में प्रारंभ किया गया था। तो इस प्रकार दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, उत्तर नंबर वन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या बोल रहा है, माउंट आबू के आसपास जहाँ वर्षा दोस्तों डेढ़ सौ सेंटीमीटर से अधिक है वन पाए जाते हैं। देखिए माउंट आबू में दोस्तों सदाबहार वन पाए जाते हैं, सदाबहार वनों को कहते हैं एवरग्रीन, है ना। जहाँ पर दोस्तों आपको एवरग्रीन का नाम मिल जाए ना, एवरग्रीन का नाम अगर आपको देखने को मिल जाए क्वेश्चन में, वहाँ पर दोस्तों या सदाबहार वनों का नाम मिल जाए तो दोस्तों आंख के बंद कर कर माउंट आबू कर देना भाई, माउंट आबू सिरोही कर देना, ठीक है। लेकिन एग्जाम में दोस्तों ध्यान रखना उष्ण कटिबंधीय है, है ना, उष्ण कटिबंधीय अगर डायरेक्ट पूछ ले कि उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं, है ना, राजस्थान में, तो दोस्तों आपको करना है सदाबहार वन भाई कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, माउंट आबू। उपोषण पूछ ले तो माउंट आबू, तो दोस्तों इसमें आपको गलती नहीं करना है, उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, इसमें आपको कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए क्या बोल रहे हैं, कि राजस्थान के किस किले में पहाड़ियों पर खड़ी एशिया की सबसे बड़ी दोस्तों तोप है, है ना? अचलगढ़ दुर्ग में, नाहरगढ़ दुर्ग में, जयगढ़ दुर्ग में या तारागढ़ दुर्ग में। एशिया की सबसे बड़ी तोप दोस्तों का नाम है जयबाण तोप। जयबाण तोप जो दोस्तों हमारे जयगढ़ के किले में स्थित है। उत्तर नंबर दोस्तों तीन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, है ना। अगर जयबाण तोप की बात करें तो दोस्तों इसका निर्माण करवाया था सवाई जयसिंह ने, सवाई जयसिंह ने दोस्तों इसका निर्माण करवाया था, ठीक है, सवाई जयसिंह ने। और सवाई जयसिंह को सवाई की उपाधि औरंगजेब ने दी थी, इसका ध्यान रखना, है ना। जयबाण तोप की मारक क्षमता की बात करें तो दोस्तों बत्तीस किलोमीटर इसकी मारक क्षमता है, एशिया की सबसे बड़ी तोप है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जयगढ़ दुर्ग की बात करें हम तो जयगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने कराया था? तो दोस्तों कंफ्यूज नहीं होना है, मिर्जा राजा जयसिंह ने। किसने? मिर्जा राजा जयसिंह ने दोस्तों, जय सिंह ने भाई किसका निर्माण कराया था? जयगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था। और जयबाण तोप का सवाई जयसिंह ने, जय जयगढ़ दुर्ग का मिर्जा राजा जयसिंह ने, ठीक है। इसमें कंफ्यूजन वाली बात नहीं। जयगढ़ दुर्ग दोस्तों ईगल की पहाड़ी पर स्थित है, नोट करना। जो जयगढ़ दुर्ग है वो दोस्तों किस पहाड़ी पर स्थित है? ईगल की पहाड़ी पर है, ईगल की पहाड़ी पर दोस्तों ये स्थित है, ठीक है, और जयपुर में स्थित है। तो हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर तीन भाई बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों बात करें अगर अचलगढ़ की बात तो दोस्तों इस सिरोही में स्थित है, नाहरगढ़ ये भी दोस्तों जयपुर में स्थित है। तो, तो, तारागढ़ की बात करें तो राजस्थान के दो जिलों में स्थित है, एक तो दोस्तों अजमेर में स्थित है और एक दोस्तों तारागढ़ बूंदी में स्थित है, ठीक है। तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए भाई क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म दोस्तों सही नहीं है? छप्परवाड़ा झील दोस्तों जयपुर में स्थित है, बिल्कुल सही है। ताल छापर झील चूरू में स्थित है, बिल्कुल सही है। बाल समुद्र झील दोस्तों राजसमंद में नहीं है भाई, बाल समुद्र झील हमारी जोधपुर में है, जोधपुर में है। उत्तर नंबर दोस्तों तीन इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जयसमंद अभी मैंने बताया था थोड़ी देर पहले, ये उदयपुर में स्थित है। तो उत्तर नंबर तीन दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। इससे पहले देखिए मैं आपको कुछ जानकारी बता देता हूँ इसके बारे में, जो कंफ्यूजन रहता है स्टूडेंट के दोस्तों, नोट करना। एक झील तो है दोस्तों कोलायत झील, नोट करना कोलायत झील। एक झील का नाम है कायलाना झील, कायलाना झील। और एक झील का नाम है कावोद झील, कावोद झील, है ना। कोलायत झील, ये तीनों झील दोस्तों अलग अलग झीलों में स्थित है, इस बात का ध्यान रखना। कोलायत झील कहाँ पर स्थित है दोस्तों, नोट करना, बीकानेर में स्थित है, बीकानेर में स्थित है, ठीक है। कायलाना झील की बात करें तो दोस्तों ये जोधपुर में स्थित है, जोधपुर में स्थित है। और कावोद झील की बात करें तो दोस्तों ये जैसलमेर में स्थित है। इस बात का भाई थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है ना। अक्सर स्टूडेंट इनमें कंफ्यूज हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। देखिए कितना लेवल देखिए दोस्तों आप क्वेश्चन का, दोस्तों बहुत ही बेहतरीन लेवल के क्वेश्चन है दोस्तों। मैं सच बता रहा हूँ आपकी एग्जाम में दोस्तों हूबहू छपेंगे, क्योंकि दोस्तों Q50GK है ना, Q50GK दोस्तों एक आपको एक यूनिक एक जेन्युइन कंटेंट दोस्तों प्रोवाइड कराता है दोस्तों, जो भी दोस्तों बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों बड़ी बड़ी कोचिंग संस्थान स्टूडेंट से भारी भरकम दोस्तों फीस लेकर उनको टेस्ट सीरीज दे रहे हैं, वो भी दोस्तों उतनी अच्छी एक्सप्लेनेशन के साथ। नहीं, मैं किसी की बुराई नहीं करा क्योंकि दोस्तों ये हकीकत है भाई, ठीक है ना। क्योंकि दोस्तों स्टूडेंट को दोस्तों कंटेंट के नाम पर दोस्तों लूटा जा रहा है और दोस्तों इतना अच्छा कंटेंट भी दोस्तों प्रोवाइड नहीं कराते, क्योंकि दोस्तों ऐसा कंटेंट देने में दोस्तों टाइम लगता है, महल बनाने में टाइम लगता है, झोपड़ी बनाने में नहीं भाई। क्योंकि Q50GK दोस्तों आपको एक जेन्युइन कंटेंट देता है। इसके लिए दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। क्यों सब्सक्राइब करोगे? क्योंकि जेन्युइन कंटेंट के लिए दोस्तों, ठीक है ना। यहाँ पर दोस्तों आपको एक जेन्युइन कंटेंट दोस्तों देखने के लिए मिलता है, ठीक है, जो आपके एग्जाम में एक रामबाण दोस्तों मील का पत्थर साबित होगा। और दोस्तों मैं दावे के साथ बोल रहा हूँ, अगर अभी तक आपने दोस्तों वो मॉडल पेपर नहीं देखे ना, अभी तक दोस्तों आपने हमारी RAS Pre और दोस्तों राजस्थान पुलिस एस आई की मॉडल पेपर नहीं देखे तो दोस्तों देख लीजिएगा। और ये एग्जाम सीरीज अगर आपने आपकी एग्जाम तक कंटिन्यू देख ली तो दोस्तों आप क्वेश्चन को देखते ही क्वेश्चन की खोपड़ी में छेद करोगे, ये मेरा आपसे वादा है, ठीक है ना। तो हमारे दोस्तों देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हाली द्वारा हल जोतना आरंभ करते समय जो गोगा राखड़ी दोस्तों बांधी जाती है उसमें कितनी गांठें होती है भाई, ठीक है। देखिए कितना गजब का प्रश्न है, नौ पाँच दो सात। अब देखिए दोस्तों आपको ये बात का मालूम होना चाहिए, मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर कंसेप्ट क्लियर करके चलोगे तो दोस्तों क्वेश्चन का आंसर आप बिल्कुल कर दोगे। गोगा नवमी की बात करें, देखिए गोगा नवमी की बात करें तो दोस्तों कब मनाई जाती है, तो दोस्तों भाद्रपद कृष्ण नवमी को मनाई जाती है ना, भाद्रपद कृष्ण नवमी को दोस्तों गोगा नवमी मनाई जाती है, गोगा नवमी मनाई जाती है। और इसमें दोस्तों कितने गांठे होते हैं, नौ गांठे होती हैं दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों आप कर सकते हो ना, तो उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा गोगा जी की बात करें हम, किसकी, लोक देवता गोगा जी की बात करें तो दोस्तों महमूद गजनवी जो शासक था उसके समकालीन शासक था दोस्तों गो, गोगा जी महमूद, महमूद गजनवी, गजनवी के समकालीन दोस्तों क्या था, लोक देवता था। एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि महमूद गजनवी के समकालीन लोक देवता कौन से थे, तो गोगा जी थे, है ना। और गोगा जी ने दोस्तों, गोगा जी को जाहर पीर की उपाधि महमूद गजनवी ने दी थी, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। अगर दोस्तों गोगा जी के जन्म की बात करें तो चूरू गांव के ददेरवा में, चूरू के ददेरवा में दोस्तों गोगा जी का क्या हुआ भाई, जन्म हुआ था, ठीक है। और अगर आपको पूछ ले कि राजस्थान के पंच पीरों में दोस्तों, राजस्थान के पंच पीरों में कौन कौन से लोक देवता भाई शामिल हैं, तो पांच लोक देवता आते हैं, कौन कौन से, उसका एक छोटा सा दोस्तों मैं आपको फॉर्मूला बता रहा हूँ, R P R P M G H, आपको याद रखना है, ठीक है। इसमें आर का मतलब रामदेव जी, पी का मतलब पाबू जी, एम का मतलब मेहा जी, जी का मतलब गोगा जी और एच का मतलब हड़बू जी। तो दोस्तों ये होते हैं। इसमें एग्जाम में क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है कि राजस्थान के पंचपुरों में कौन कौन से लोक देवता आते हैं या कौन सा लोक देवता शामिल नहीं है, इस प्रकार दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अगर आपको पूछ ले कि गोगा जी की ओल्डी कहाँ स्थित है, गोगा जी की ओल्डी, तो दोस्तों सांचौर में स्थित है, जालोर में, ठीक है। गोगा जी की ओल्डी सांचौर जालोर में। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात, गोगा जी के जो थान होते हैं ना, थान, वो दोस्तों खेजड़ी के पेड़ के नीचे होते हैं भाई, खेजड़ी के पेड़ के नीचे होते हैं गोगा जी के थान, ठीक है। अगर दोस्तों आपको क्वेश्चन ऐसा पूछ ले, ऐसा क्वेश्चन पूछ ले कि बिट्ठू मेहा के रावले में, नोट करना भाई मैं क्या बोल रहा हूँ, बिट्ठू मेहा, मेहा के रावले में। हर क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछा गया, हर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया, इसलिए मैं आपके सामने बता रहा हूँ। बिट्ठू मेहा के रावले में दोस्तों किसके बहादुरी के करते हैं, किसके बहादुरी के करते दोस्तों उपलब्ध है? अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ ले तो दोस्तों गोगा जी के करते हैं दोस्तों, गोगा जी के बहादुरी के काम है वो दोस्तों बिट्ठू मेहा बिट्ठू मेहा के रावले नामक ग्रंथ में दोस्तों है ना उपलब्ध है। इस बात का ध्यान रखना। उत्तर नंबर दोस्तों क्या हो जाएगा इसमें, गोगा जी हो जाएगा, ठीक है। तो उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नौ गांठें बांधी जाती है दोस्तों हल जोतते समय दोस्तों, गोगा राखड़ी पर कितनी गांठें बांधी जाती है, नौ गांठें, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है, गैर नृत्य के समय पैरों पैरों में बांधे जाने वाली घुंघरुओं की पट्टी को क्या कहा जाता है? रमजोल, रबाब, चंगू या मांदल। उसको दोस्तों रमजोल कहा जाता है। रमजोल दोस्तों पैर का आभूषण है। उत्तर नंबर दोस्तों एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? गन वाद्य यंत्र है, है ना, गन वाद्य यंत्र का प्रकार है। गैर नृत्य की बात करें तो दोस्तों गैर नृत्य भील जनजाति का नृत्य भाई, भील जनजाति का क्या है नृत्य है, गैर नृत्य है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, राजस्थान में पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन निदेशालय की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 2019 में हुई थी। नोट कर लेना भाई, एग्जाम में क्वेश्चन दो बार रिपीट हो चुका है, ठीक है ना। तो 2019 में राजस्थान पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन निदेशालय की स्थापना हुई थी, रटे लेना इस क्वेश्चन को, ठीक है। उत्तर नंबर दोस्तों तीन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको पूछ ले राजस्थान में वन नीति कब प्रारंभ हुई थी, है ना, राज्य की पहली वन नीति पूछ ले तो दोस्तों फरवरी दो हज़ार दस में, है ना, फरवरी 2010 में दोस्तों राज्य की पहली वन नीति जारी की गई थी भाई, ठीक है। तो उत्तर नंबर दोस्तों तीन इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ये था दोस्तों हमारा RAS Pre व राजस्थान PSI मॉडल पेपर दोस्तों आठवां, ठीक है। इससे इसके पहले सात मॉडल पेपर हो चुके हैं। अगर देखें दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसा कंटेंट दोस्तों आपको एक यूनिक जेन्युइन कंटेंट दोस्तों देखना है। पहली बार में दोस्तों अगर आप सफलता लेने चाहते हो, RAS Pre क्लियर करना चाहते हो, तो दोस्तों राजस्थान जीके के मामले में किसी भी कोचिंग संस्थान को मैं फिर से बोल रहा हूँ, विशेषकर मेरे स्टूडेंट को तो दोस्तों एक रुपये देने की जरूरत नहीं है। Q50GK के एक भी विद्यार्थी को दोस्तों राजस्थान जीके के मामले में एक रुपये देने की जरूरत नहीं। यहाँ पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों आप पढ़ सकते हो, ठीक है ना, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों, बिना कोई दोस्तों झिझक के, ठीक है ना। अगर कोई क्वेश्चन दोस्तों अगर आपको नहीं आता, कोई किसी भी क्वेश्चन में दोस्तों अगर आपका कंफ्यूजन रह जाता है तो आप दोस्तों मेरे को कमेंट करके बता बता देना, मैं आपको जरूर दोस्तों आंसर दूंगा, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों बोल रहा हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यार, आपका भाई सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आपके लिए मेहनत करता है, ठीक है। आपका सिलेक्शन दोस्तों एकमात्र हमारे चैनल का मोटो है, आपका सिलेक्शन ही इस चैनल की दोस्तों क्या है उद्देश्य है, ठीक है। तो दोस्तों राजस्थान जीके के मामले में आपको घबराना नहीं है भाई, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जल्दी दोस्तों कल आपको नेक्स्ट मॉडल पेपर देखने को मिलेगा। और हमारे आज से दोस्तों RAS Pre और दोस्तों PSI के लिए रेगुलर दोस्तों क्लासें होंगी। फिर से रेगुलर क्लासेस रेगुलर क्लासेस दोस्तों हो रही थी, लेकिन दोस्तों एक दो दिन का गैप लग जाता था बीच में, लेकिन दोस्तों मैं डेली आज से रेगुलर क्लासेस दोस्तों होंगी। और जूनियर अकाउंटेंट के लिए भी दोस्तों हमारे जो मॉडल पेपर दोस्तों चल रहे हैं बिल्कुल चौबीस कैरेट ब्रह्मास्त्र कंटेंट वाले, वो भी दोस्तों अगर किसी ने फॉर्म भरा है तो तैयारी कर सकता है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.